असलाम लेकुम स्टूरेंट्स इस वीडियो में हम सीखेंगे रिसीट्स एंड पेमिंट अकाउंट से किस तरह से हम कैश बुक बनाते हैं इससे पहले हमने देखा रिसीट्स एंड पेमिंट अकाउंट क्या होता है जहां पर कैश का आना रिसीट्स साइट पर लिखा जाता है और इसके बराक्स cash book क्या होती है cash book में तमाम information date के लिखास से जिस date को जो cash आए या जिस date को जो cash जाए वो हम लोग लिखते हैं और यहां पर ledger का reference भी दिया जाता है इस cash book में जो हम लोग balance लिखते हैं जो amount लिखते हैं उससे related जहां ledger बनता है ताकि उसका भी हमें पता चल से के इसके इलावा हम लोग यहां पर तमाम details जो भी आता है या जाता है उसकी date के लिखते हैं लेकिन receipts and payment account ऐसा account होता है जहां पर इन तमाम details की ज़रूरत नहीं होती जैसा कि हम देख सकते हैं सबसे पहले हम लोग लिखेंगे जिसका हम receipts and payments account बना रहे हैं उस organization का name जैसे यहां है star club इसके बाद हमने लिखा receipts and payments account और यह जिस year के लिए बन रहा है जैसे यहां हमने लिखा 31 December 2018 अब December 2018 जो है यह आखरी महीना है और जनवरी से लेकर December 2018 तक जो भी cash आया यह जो भी cash किया वो यहां पर लिखा जाएगा लेकिन उस cash को हमें जो भी चीज आई या जो जिस चीज के तुरू cash आया उसे date के लिखने की हमें जरूरत नहीं है और इसी तरह payment को भी हमें date के लिखने की जरूरत नहीं है और जहां हमने रुपीज लिखा हुआ है यहां पर हम लोग amount लिखेंगे और debit का मतलब है cash जब increase होता है cash आता है तो उसको debit किया जाता है यहां पर debit के लिए DR लिख दिया और बिल्कुल इसी तरह यहां पर हमने CR लिख दिया जो के credit को show कर रहा है अब हम cash book को देखते हैं और cash book को देखकर हम लोग receipts and payments account बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमारे पास debit side balance brought down balance brought down कौन सा balance होता है यह वह balance होता है जो पिसले साल के आखिर में होता है 30 December 2017 को जो हमारे पास cash रखा हुआ है वह है पचास हजार तो इस आल के लिए opening balance या balance brought down कहलाएगा तो इसको हम सबसे पहले यहां पर receipt side पर लिखेंगे कि हमारे पास जो opening balance है या balance brought down है वह है 250,000 तो उसको हम लोग यहां पर लिख देंगे इसके बाद हमारे पास है subscription अब जो subscription है यह यहां क्लब के हम बात करें हैं इसके जो members होते हैं वो monthly या annually जो amount देते हैं क्लब को या non profit organization को जिसके थूँ तमाम काम होते हैं जिस पैसे को use करके काम किये जाते हैं उसे subscription कहा जाता है तो यहां subscription की amount जो दो फरवरी को receive की गई है वो है 6,000,000 तो अब हम जगा receipts and payment account में लिखेंगे क्योंकि यहां पर जो अलग अलग लिखी हुई है पहले दो फरवरी को फिर लिखी है यहां पर 5 April को फिर यहां दी है 3 June को यह अलग अलग date के लिखा से लिखी हुई है किस date को कि क्या amount आई है तो receipts and payment account में हमें date mention करने की need नहीं होती तो हम लोग इसे एक ही जगा सब्सक्रिप्शन लिख कर और जितनी भी सब्सक्रिप्शन इस यह में आई है उसे हम लोग जमा करके लिख देंगे तो यहां पर हम लोग देख लेते हैं सब्सक्रिप्शन की एक amount है 6 लाक और फिर सब्सक्रिप्शन जो 5 April को वसूल की गई है वो है 9,50,000 इसके बाद 3 June को सब्सक्रिप्शन रिशीव की गई है 8,80,000 और इसके बाद जो हमारे पाद सब्सक्रिप्शन है वो है 18 December को amount आई है जो के हैं 2,50,000 तो अब हम इसे किस सरह से लिखेंगे, हम यहां पर आते हैं, हम लिखेंगे subscription, और जितनी भी subscription रिसीव की गई है, यहां जो amount लिखी हैं, उसके साथ 0000000 को निगलेक्ट किया है, ताकि जगा की वज़से, और यहां पर हम लोग यह amount पूरी लिखेंगे, तो इन तमाम subscription को अगर हम जमा करें तो यह आती है 26,80,000 गे बनती है तो 26,80,000 को हम लोग इस कॉलम में लिख देंगे इसके बाद हम बिलकुल इसी तरह जो भी चीज देखेंगे हम देखेंगे यह एडमिशन फी जैसे है इस से रिलेटेड यहां पर रिस साइट पर और भी एडमिशन फी से रिलेट है 25,000 फिर हमारे पास एडमिशन फी है 15 जोलाई को रिसीव हमने की है 30,000 और इसके इलावा कोई एडमिशन फी नहीं है तो इन दो एडमिशन फी को हम जमा करके रिसीड साइट पर क्योंके रिसीड साइट पर इस लिए कि इसके थुरू हमारे पास कैश आया है तो यह हम ल आऊजhr में रिख देना है। इसके बाद हमारे पास सब्सक्रेपशन, ये हम लोग और दो हाई है।겨 पहले ही हम लोग लिख चुकहाई सब्सक्रेपशन के साथ। इसके बाद है सेल ओ हमने एक लाग पचास सा रुपया हमारे पास यहां पर आया, तो इस एक फर्स रुक्तूबर को आया, तो यह जो तीनों हमारे पास और न्यूस पर सेल हुए हैं, इनको भी हम लोग इसी तरह जैसे हमने पहले किया एक ही जगा लिखेंगे, तो यहां हमने लिखा सेल ओफ और आमाउंट आई है, हमारे पास और न्यूस पर के थ्रू वो आती है, एक लाग और पचास हजार है, तो इसको हम लोग यहां पर अमाउंट के कॉलम में लिख देंगे, और यह हमने जो अमाउंट प्लस की हैं, वो यह अमाउंट हैं, जो कि न्यूस पर की हैं, दस हजार है, और 1,50,000 है तो यहाँ पर हमने पूरी amount नहीं लिखी, क्योंकि यहाँ हमने हर तरफ zeros को, तीन zeros को नहीं लिखा, तो हमने यहाँ पर भी नहीं लिखा, लेकिन यहाँ पर हम पूरी amount लिख रहे हैं तो इसके बाद हम देखते हैं new spiral हो गए, subscription भी हमने account for कर दी, यानि लिख दी receipt and payment account में, admission fee हो गई, sale of all news paper हो गई, अब आई, donations, अब जो donation आती है, कोई भी person, non-profit organization को, या जो भी organizations, welfare, ऐसे काम कर रही है, welfare के लिए organizations काम कर रही है, उसे donation देते हैं, जो के उस non-profit organization के लिए इस्तमाल की जाती है, amount, तो उसके थूँ जो आया, एक ला पचास हजार रुपे आये, तो यह हमने amount वसूल की है, तो इसको भी हम लोग receipt site पर लिखेंगे, तो donation के amount है, total वो 100,000, यानि एक लाग और यहां पर 50,000 है, तो यह मिला कर यहां हमारे बस आ जाएगा, 1,50,000 हम लोग यहां पर इसे लिख देंगे, अब receipt site पर जितनी भी हमा amount आई है हमारे पास, वो जिस चीज से related है, उसको हमने यहां एक दफा लिखा और उसके सामने सारी amount total, subscription के दुरू जितना आया, वो हमने जमा करके एक जगा लिख दिया, admission fee के दुरू जितना आया, वो जमा करके हमने एक जगा लिख दिया, और इसी तरह हमने receipt site पर हमारे प 33,10,000 को हम लोग यहां पर लिख देंगे, और इसके बाद अब हम आएंगे payment site पर, payment site पर हम लोग यह करेंगे, जो भी amount है, जो भी cash गया है, वो हम लोग payment site पर लिखेंगे, और यहां पर हम लोग उने credit लिखा है, क्यूंकि हम लोग जो भी amount cash जाता है business से, उसे accounting में cash के जा होता है, उसके जाने को हम लोग credit करते हैं, payment site पर जो चीजे हम लोग लिखेंगे, जो amount हम लिखेंगे, वो हम लोग cash book की credit site को देख कर लिखेंगे, तो यह जो हमारे पास यहां given है, यह data हमारा ज़्यादा है, तो यह complete नहीं होगा, तो हम इससे जो next video करेंगे, उसमें हम cash book क credit site है, इससे देखकर, receipts and payment account में, payment site पर amount लिखेंगे, और फिर हम चेक करेंगे, कितना balance इस साल के आखिर में हमारे पास आता है, जिसको हमने next year में transfer करना है,